Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी gajar ki bhujiya की रेसिपी। gajar ki bhujiya बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा किलो गाजर लिए हैं, जिनको मैंने काट कर उबाल लिया है। अब हम इन गाजरों से जितना भी एक्स्ट्रा पानी है उसको हाथों से निचोड़ कर निकाल देंगे। गाजर को मैंने यहाँ पर निचोड़ लिया है। अब मैं एक कढ़ाई के अंदर ऑयल गर्म करने के लिए रख दूँगी। मैंने यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल का यूज़ किया है, आप चाहें तो कोई और भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। ऑयल गर्म हो चुका है, इसके अंदर हम डालेंगे जीरा। जीरा डालने के बाद मैं यहाँ पे डालूँगी बारीक कटे हुए प्याज, साथ में मैं यहाँ पे डालूँगी हरी मिर्च। इसी के साथ में हम डाल देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट और इन सभी को अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ दो बारीक कटे हुए टमाटर और टमाटरों को हम प्याज और मिर्च के साथ अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए थोड़ी देर के लिए हम पका लेंगे। अब इसके अंदर मैं डालूँगी कुछ मसाले, हल्दी पाउडर डाल लेंगे, धनिया पाउडर डाल लेंगे, एक चम्मच मैं यहाँ पे डालूँगी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हम डालेंगे नमक। नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम और ज़्यादा डाल सकते हैं और इन सभी को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। अब इसके अंदर हम डाल देंगे उबली हुई गाजर। गाजर को हमें ग्रेवी के अंदर चम्मच की सहायता से अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। गाजर ग्रेवी के अंदर अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए तब उसके बाद हमें दो मिनट के लिए ढककर पका लेना है सब्जी को। सब्जी हमारी बनके तैयार हो चुकी है। इसके ऊपर से हम डाल देंगे हरा धनिया। हरे धनिया को हम चम्मच से अच्छी तरीके से भुजिया के अंदर मिक्स कर देंगे। हमारी gajar ki bhujiya बनके तैयार हो चुकी है। इस तरह से आसान तरीके से आप भी gajar ki bhujiya बहुत ही कम समय में बनाकर तैयार कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।